हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज का सेशन थोड़ा सा अलग होने वाला है। आज न किसी कोर्स की बात की जाएगी, आ, ना किसी प्रमोशन की बात की जाएगी, बस आज विद्यार्थियों के भविष्य की बात की जाएगी। जो भी राजस्थान में चल रहा है, जो स्थिति अभी बिगड़ी हुई है, वो बहुत ज़्यादा जो है वो भयानक है और विद्यार्थियों के भविष्य के साथ में कहीं ना कहीं जो खिलवाड़ हो रहा है, आज उस मुद्दे पे हम लोग जो है वो इस सेशन में बात करने जा रहे हैं। बहुत सारी बातें हैं जो आपके सामने आज की जाएगी। एक आर्टिकल मुझे मिला था WhatsApp पे ही, मैं श्रीमान का नाम नहीं लेना चाहूँगा, उन्होंने काफ़ी सारी बातें, मुद्दे उठाए हैं और उनमें मैंने कुछ और इसमें चीज़ें जो है वो ऐड करके मुझे लगता था कि कहीं ना कहीं इन मुद्दों पे आप विद्यार्थियों से बात की जानी आवश्यक है और कहीं ना कहीं अगर ये मैसेज आरपीएससी तक पहुंच जाए तो मुझे कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि कहीं भी आ, कुछ भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसमें कुछ गलत कहा जा रहा है। जो चीज़ें चल रही है इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप सब जानते ही हैं कि आ, कटारा जी के बाद में एक और पूर्व सदस्य रायका की गिरफ्तारी हो चुकी है, है ना। और उन्होंने अपने बेटे और बेटी को एसआई भर्ती का जो प्रश्न पत्र है वो दिया था, है ना। तो खेल कहाँ से स्टार्ट होता है, कौन-कौन से मुद्दे आ, सामने आते हैं, उनके बारे में चर्चा करते हैं। तो गाइज, राजस्थान लोक सेवा आयोग, जिसे हम लोग आरपीएससी के नाम से जानते हैं, जो वो संस्था है जो कि राजस्थान में जिम्मेदार है राजस्थान की विभिन्न भर्ती परीक्षाओं को करवाने के लिए, है ना। और उनके जो एक पूर्व सदस्य हैं जिनका नाम अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़पेपर में आ रहा है, है ना, आ, रामू राम नायका, है ना, वो भी एसओजी की गिरफ्त में अब आ चुके हैं। 2021 में सदस्य रहते हुए अपने बेटे देवेश और बेटी शोभा को सब इंस्पेक्टर परीक्षा का पेपर जो है वो इन्होंने पहले ही दिया था। ये वीडियो आ, किसी भी राजनीति से संबंधित नहीं है। हालांकि राजनीति का जब हस्तक्षेप किसी सिस्टम में होता है तो उस सिस्टम का बिगड़ना निश्चित है। जिस रायका जी की बात हम लोग कर रहे हैं, आ, उनको जो अपॉइंटमेंट दिया है वो बीजेपी सरकार ने दिया है और उन्होंने अपना अच्छा खासा जो कार्यकाल चलाया है वो कांग्रेस सरकार में रहते हुए चलाया है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे किसी भी राजनीति या किसी भी पक्ष से, किसी भी पार्टी से इस वीडियो का कोई संबंध नहीं है।
हम्म, तो देवेश और बेटी शोभा को सब इंस्पेक्टर परीक्षा का पेपर जो है वो इन्होंने पहले ही दे दिया था। अब क्योंकि पेपर पहले ही मिल गया है, इसी के चलते आ, सब इंस्पेक्टर परीक्षा में शोभा की पांचवी रैंक और देवेश की चालीसवीं रैंक जो है वो सब इंस्पेक्टर परीक्षा में आई थी। सोचिए क्या माहौल रहा होगा, बहुत लोग शायद प्राउड भी कर रहे होंगे कि इतनी ज़बरदस्त जो है वो रैंक आई है, बहुत मेहनत करी होगी। लेकिन कहीं ना कहीं जो दो सीटें इन्होंने रिजर्व कर ली थी वो दो सीटें किसी और विद्यार्थी की थी जो मेहनत करके बैठा था, लेकिन वो दो विद्यार्थी इन दो विद्यार्थी के कारण अपनी सीट गवा बैठा, जो शायद कई सालों से मेहनत कर रहा होगा। उनके पेरेंट्स जब तब कर रहे होंगे कि किसी तरीके से मेरा बच्चा जो है वो सरकारी नौकरी में आ, जो है वो सेलेक्ट हो जाए, लेकिन नहीं हो पाया। और अब कहीं ना कहीं गिरफ्तार जो है वो कर लिया गया है, बेटे बेटी दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जब उनसे ये पूछा तो वो ये कह रहे हैं कि आ, राजनीति, पॉलिटिक्स उनके साथ में हो रही है, ये पॉलिटिकल कार्यवाही जो है वो बताई जा रही है। लेकिन ये बात वहीं पे ख़त्म हो जाती है जब हमें एक वायरल वीडियो मिलता है। मैं वीडियो इस यहाँ पे आपको शो नहीं करना चाहूँगा क्योंकि वीडियो शायद कहीं ना कहीं आपको मिल ही गया होगा और इस कहीं भी आ, इसमें कुछ ऐसी चीज़ हम लोग नहीं करें जिसकी वजह से आ, थोड़ी सी भी आपत्ति किसी को हो। तो जो वायरल वीडियो आ, उनका नायिका जी का, आ, रायका जी का जो आ, हो रहा है, आ, जो वायरल हो रहा है, वहाँ से सारी पोल आ, हमें समझ में आती है, जिसमें वो बहुत गर्व से आ, ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मैंने आरपीएससी का मेंबर रहते हुए समाज के कई लोगों को इंटरव्यू में बिठाया है या कई लोगों की सरकारी नौकरी लगाई है, ऐसा उन्होंने कहा है। तो जब कई लोगों की लगाई है तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने अपने खुद की बेटी और बेटे की तो आ, लगाई होगी, तो उनके लिए तो ये सब एफर्ट्स करना ही था। दूसरों के लिए शायद पैसे लेके किया होगा, लेकिन खुद के लिए तो करना ही था साहब। और ऐसे उदाहरण पहली बार नहीं आए हैं, ऐसे उदाहरण पहले भी कई बार जो है वो आ चुके हैं। इससे पहले आरपीएससी के एक और सदस्य बाबूलाल कटारा सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा लीक करने और बेचने के आरोप में पहले से ही गिरफ्तार भी हो चुके हैं, निलंबित भी हो चुके हैं। लेकिन सवाल अभी भी वही है कि इन्होंने जितनी भी धांधली करी है, जितने विद्यार्थियों को पेपर दिया है, बहुत सारी कार्रवाई हुई है, लेकिन जितने भी विद्यार्थी इस तरीके से गलत तरीके से पास हुए हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो ईमानदार विद्यार्थी हैं, गरीब तबके का विद्यार्थी है, कई सालों से शहर में रह के जो तैयारी कर रहा है, है ना, घर बेच के भी जो है वो पेरेंट्स अपने विद्यार्थियों को पढ़ा रहे हैं, उनकी क्या गलती? ऐसे कितने विद्यार्थी होंगे जो आज सिस्टम में हैं? ये आज सबसे बड़ा सोचने का विषय हो चुका है।
तो कहीं ना कहीं जो राजस्थान लोक सेवा आयोग है उसकी साख अब धीरे-धीरे बहुत ज्यादा कम होती जा रही है और हम चाह के भी उस पर जो है वो विश्वास नहीं कर पा रहे थे। ये सब तो चल ही रहा था, लेकिन एक और काला दाग जो है वो लग गया है जब रायका जी की गिरफ्तारी हुई है, है ना। तो कटारा शिक्षक भर्ती की Paper Leak और बेचने के आरोप में पहले ही गिरफ्तार हो चुके हैं और जैसा मैं आपको बता रहा था कि ये राजस्थान के इतिहास में पहली बार नहीं हुआ है। कांग्रेस सरकार में राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त कर रहे गोपाल केसावत का नाम आपने सुना होगा, जो ईओ परीक्षा में पास करने की एवज में पैसे मांगते हुए जो है वो पाए गए थे। आज उनका क्या किया है ये कोई जो है वो इतिहास नहीं है या कहीं भी डिटेल उसकी नहीं है, शायद वो मामला दब गया है। दो महिला सदस्यों की भी मैं बात करना चाहूंगा। संगीता आर्य जो राजस्थान के पूर्व मुख्य सचिव और अशोक गहलोत साहब के जो सलाहकार रहे हैं, निरंजन आर्य उनकी पत्नी है, उनसे भी एसओजी जांच जो है वो की जा चुकी है, उनके साथ भी, है ना। और एक और मंजू शर्मा, बड़े प्रसिद्ध कवि हैं, कुमार विश्वास जी उनकी पत्नी है मंजू शर्मा, है ना, इनसे भी एसईबी जो है वो पहले से जांच कर चुकी है। मैं आपको बता दूं कि ये जो संगीता आर्य है और मंजू शर्मा जी हैं, ये दोनों की दोनों जो हैं वो शिक्षक भर्ती में और सब इंस्पेक्टर परीक्षा के इंटरव्यू बोर्ड में भी थी। अब आप समझ सकते हैं कि जड़ें कहां तक ये फैली हुई है और ये दौर खत्म होने का नाम ही कहां ले रहा था। और इसी दौर में आप देख सकते हैं कांग्रेस के ही शासन में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के परिवार के चार सदस्य भी आरएएस बन जाते हैं। वो पूरे राजस्थान के लिए बहुत शॉकिंग था और यहाँ से साफ-साफ पता पड़ रहा था कि इतना ज़्यादा कोइंसिडेंस नहीं होता है सामान्य रूप से। यहाँ हुआ है तो कहीं ना कहीं बहुत बड़े स्तर पर यहाँ पे धांधली जो है वो हुई है। पर वही बात है कि मजबूर विद्यार्थी, गरीब विद्यार्थी क्या कर सकता है। हमसे विद्यार्थी पूछते हैं कि सर इतनी नकल हो रही है, इतने Paper Leak हो रहे हैं, डमी कैंडिडेट बेच बन रहे हैं, सर हम कहां तक मेहनत करें। और हम जो शिक्षक हैं वो शिक्षक होने के नाते हम विद्यार्थियों को यही कहते हैं कि आपका काम मेहनत करना है, आप तो बस मेहनत करो, क्योंकि हमारे पास में मेहनत करने के अलावा कुछ है नहीं। ये सब चीज़ें जो है वो चलती रहेगी, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे नसीब में अगर सरकारी नौकरी लिखी है तो वो मिल जाएगी आपको। और बस हम यही कहते थे कि आप मेहनत करो, लेकिन ये सारी मेहनत जो है ना वो पानी में मिल जाती है जब इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं।
नकल, Paper Leak के कारण परीक्षाओं को बहुत बार रद्द करना पड़ा है। रद्द करना भी एक बहुत बड़ी बात हो जाती है, उसमें बहुत सारा वित्तीय भार जो है वो सरकार पे पड़ता है और कहीं ना कहीं विद्यार्थी को भी एक डीमोटिवेशन मिलता है। जो सिस्टम उसका बना हुआ था वो सिस्टम उसका ब्रेक हो जाता है कहीं ना कहीं, है ना। आप याद कीजिए सब इंस्पेक्टर परीक्षा में तो धांधली बहुत बड़ी है। मतलब मुझे लगता है कि पता नहीं कितने विद्यार्थी जो हैं वो इस पूरे प्रोसेस के थ्रू जो है वो सेलेक्ट हुए हैं। एक इलाके से एक साथ कई विद्यार्थी जो है वो सेलेक्ट हुए थे, अगर आपको सब इंस्पेक्टर का केस ध्यान आ रहा हो तो। ऐसे में परीक्षाओं पर भरोसा हो भी तो कैसे? कुछ लालची सदस्य, उनके जो सरपरस्त नेता हैं और इनके जो करीबी दलाल हैं जो कि सीधा लोगों से कांटेक्ट करते हैं, पैसा लेते हैं, इनके कारण लाखों युवाओं के सपनों पर पानी फिर जाता है। हजारों परिवार अपने बच्चों को सरकारी नौकरी दिलाने के लिए उनकी कोचिंग पर अपनी सारी जमा पूंजी फूंक देते हैं, घर बार बेच देते हैं, अपने गहने गिरवी रखते हैं, ये सोचकर कि मेरा बच्चा, मेरी बच्ची सरकारी नौकरी लगेगी तो हमारे दुख, हमारे तकलीफ जो है वो कहीं ना कहीं दूर होंगे। लेकिन उनको इन सब के बदले में मिलता है तो केवल धोखा, फरेब, जालसाजी, यही उनको मिलता है। तो ये सब सिस्टम क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है, इसका एक बहुत बड़ा कारण है कि जो आयोग है, देखिए जितने भी आयोग होते हैं, चाहे एनटीए की बात करें जो कि नीट और यूजीसी नेट जैसे एग्जाम करवाता है, आरपीएससी की बात करें, कर्मचारी चयन बोर्ड की बात करें, ये वो आयोग हैं जो कि जिन पर युवाओं का भविष्य टिका हुआ है कहीं ना कहीं। अब युवाओं, युवा पूरी तरीके से इन आयोगों पर निर्भर करते हैं, लेकिन जब ये आयोग जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ राजनीतिक हस्तक्षेप जब होने लगता है ना, तब से तब से आप समझ लो कि वो आयोग कहीं ना कहीं अब गलत काम करने की दिशा में चल रहे हैं और भविष्य के युवाओं के जो भविष्य है उसके साथ में अब कहीं ना कहीं गलत होने वाला है, है ना। और जैसा मैं आपको बता चुका हूं कि पार्टी से कोई संबंध जो है वो नहीं है। आ, ये जिनकी हम बात कर रहे हैं रायका जी की, ये 2018 में बीजेपी में सेलेक्ट हुए थे, 2022 तक ये पद पर रहे, है ना। तो अशोक गहलोत सरकार के कार्यकाल में इनका हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ गया था और उस बीच में कई सारे काम हुए, आप देख ही सकते हैं, चाहे आरएस की भर्ती हो, चाहे सब इंस्पेक्टर की भर्ती हो, और अच्छे खासे पदों पर यह भर्ती निकली थी, हजारों में भर्ती निकली थी। और कहाँ तक जो है वो ये चीज़ें होती रहेगी, ये कैसे हम इसको जस्टिफाई कर सकते हैं। बहुत सारे लोग उंगली भी उठाते रहे, पर वही बात है, कुछ दिन अखबारों में चीज़ें आती है, फिर वो चीज़ें दब जाती है, क्योंकि ऊपर का सिस्टम ही इन चीज़ों को लेके बैठा हुआ है। अब इस सिस्टम में हम क्या कर सकते हैं, हम युवा क्या कर सकते हैं? लाखों विद्यार्थियों के भविष्य के साथ में जो खिलवाड़ हो रहा है, जो बच्चों के साथ में गलत हो रहा है, उसका रास्ता क्या निकाले, ये शायद हमें भी इसका आंसर नहीं पता है। शायद सरकार या जो भी विभाग है वो ये शायद देख रही हो और कुछ ना कुछ एक स्ट्रिक्ट डिसीजन अगर ले सकते हैं तो विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा है। तो जिस तरह आयोग की भर्ती परीक्षाओं में नकल, Paper Leak, डमी कैंडिडेट बैठाने के मामले जो है वो सामने आए हैं, है ना, उसे देखते हुए पिछले कुछ सालों में विशेष रूप से एक विशेष जो सरकार है, जो पिछली सरकार थी, है ना, उस सरकार से युवाओं के मन में कहीं ना कहीं संदेह आ गया है, डाउट आ गया है कि ये कि क्या वो परीक्षाएं ईमानदारी, पारदर्शिता, निष्पक्षता से आयोजित हुई थी जो उन्होंने दी थी, जिनमें उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया। जिस इंटरव्यू में वो बाहर हो गए, क्या उस इंटरव्यू में कहीं ना कहीं धांधली तो नहीं हुई है? उनको लग रहा था उनका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं पक्षपात हुआ, पार्शियलिटी हुई। जो अध्यक्ष थे, जो सदस्य थे, वो अपने रिश्तेदारों को ही, अपने जाति समाज के जो लोग थे उन्हीं को जो है वो आगे ले जाते रहे। और वही बात है कि कमज़ोर विद्यार्थी जो है वो कहीं ना कहीं इसमें पीछे चला गया है। अब बात यही है कि इस सिचुएशन में हम क्या कर सकते हैं। इस हद तक ये चीज़ें चली गई है कि हमारे पास में करने कुछ है नहीं और हमारा जो कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन है वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। अब तो मतलब कहीं भी किसी डिपार्टमेंट में जाते हैं तो जाने के बाद में उस वो जो विभाग का व्यक्ति होता है, जो अफसर होता है, किसी पद पर बैठा होता है, उसमें डाउट आता है कि ये अपने मेहनत के बूते पर नौकरी लगा है या इसी प्रकार से सिस्टम से लगा है। और ये सिस्टम भी कोई नया नहीं है। आयोग की परीक्षा और इंटरव्यू में धांधलियां जो है वो कोई नई बात नहीं है, ये पहले भी होती गई है लेकिन पकड़ी नहीं गई है। कितने सालों से शायद ये चल रही होगी भाई, कई बार कहानियां सामने आती है, हर एग्जाम के बाद में कहीं ना कहीं जो है वो विवाद आता है, लेकिन उस विवाद का जो है वो कोई समाधान नहीं होता। दलाल शायद बढ़ते जा रहे हैं, बच्चों से अच्छे खासे पैसे लिए जा रहे हैं, उनको एग्ज़ाम पास करवाने के लिए नकल कराकर जो है वो ट्रेनिंग दी जा रही है विद्यार्थियों को, पूरी पूरी बस जो है वो भर कर आ रही है, पूरी पूरी बस को पकड़ा जा रहा है। हालांकि बयालीस विद्यार्थी पुलिस की गिरफ्त में है, लेकिन फिर भी बात यह है कि ये बयालीस तो वो है जो कि हमारे सामने आ गए थे, जो सामने नहीं आए ऐसे कितने विद्यार्थी हैं, है ना, ये सबसे बड़ी बात है। सवाल यही है कि कौन ईमानदारी से मेहनत करके, कौन भ्रष्ट तरीके से एसआई बना है, ये कैसे तय होगा। अगर परीक्षा रद्द कर दी जाती है तो भी कहीं ना कहीं जो भुगतना है वो ईमानदार विद्यार्थियों को ही भुगतना पड़ता है, और जो बेईमान अभ्यर्थी हैं वो कहीं ना कहीं एसओजी के हत्थे चढ़ जाते हैं। तो अगर अप्रोच बहुत अच्छी होती है तो वो उससे बाहर भी निकल जाते हैं। अब बात यही है कि हम करें तो करें क्या।
हालांकि जो वर्तमान सरकार है उन्होंने ज़रूर कुछ पॉजिटिव कदम जो है वो उठाए हैं। उन्होंने कहा भी था कि धांधली करने वालों को जो है वो बख्शा नहीं जाएगा, है ना, किसी भी हालत में हम उनको नहीं छोड़ने वाले हैं। कहीं ना कहीं भजनलाल सरकार ने कार्यप्रणाली में सुधार कर भविष्य में राजनीतिक हस्तक्षेप जो है वो कम से कम हो उसके बारे में काम किया है। लेकिन धरातल स्तर पर अभी भी पूरा जो स्ट्रक्चर है वो कहीं ना कहीं कम सुधारने की ज़रूरत है। राजनीतिक जो हस्तक्षेप है उसे कम करने की आवश्यकता है। तो देखते हैं कि विद्यार्थी क्या हो पाता है। हम बस वही बात है, आज भी मेरे से कोई विद्यार्थी पूछेगा कि सर हम क्या करें, ये सब चीज़ चल रही है, पर वही बात है हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो बस ये छोटा सा एक मैसेज आप सभी को देना चाहता था इस वीडियो के माध्यम से, ताकि जल्दी से जल्दी ये जो सिस्टम हमारे राजस्थान में चल रहा है, इस सिस्टम को सुधारा जा सके। कहीं ना कहीं एक बदलाव जब तक नहीं होगा तब तक ईमानदार विद्यार्थी, मेहनती जो विद्यार्थी है उसके साथ में गलत होता रहेगा। ठीक है, तो चलिए फिलहाल के लिए मैं ले रहा हूं मैं आप सभी से विदा। आशा करता हूं ये वीडियो एक जो कोशिश करी थी वो आप सभी को अच्छी लगी होगी। शेयर कर दीजिए इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ में और उनको बताइएगा कि अब ढांढस जो है वो बनाए रखे, बहुत जल्दी आज नहीं तो कल ज़रूर हमारे लिए अच्छा होने वाला है। तो धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।